Hello friends, welcome to my YouTube channel. आप सब लोग कैसे हैं? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और यहाँ है शाम का टाइम और मैं उठा रही हूँ बाहर से कपड़े। तो यहाँ रिशु की देखिए कि जब तक मैं कपड़े उठा रही हूँ तब तक वो हेलो हाई कर रहा है। तो बच्चे देखते रहते हैं तो उस तरह से बच्चे नकल भी करते हैं और इसको मैंने देख नहीं पाया और मुझे जब मैंने देखा एडिट करते तो मुझे बहुत हँसी आ रही थी। मैंने कि मैं काम कर रही थी और ये सामने से हाँ थोड़ी मैं लास्ट में इसे देख पाई तब मैंने इसको हटा दिया और यहाँ मैं बाहर से सारे कपड़े उठा लिए। इसके बाद ये कपड़ा मैं नीचे लगा देती हूँ क्योंकि अभी बारिश का टाइम है और कीड़े बाहर से बालकनी से बहुत ज़्यादा आ जाते हैं और बारिश के मौसम में हर जगह ही कीड़े जहाँ भी जगह मिलती है वहाँ आ जाते हैं। और इसके बाद फिर मैं आई रिशु के साथ खेलने लगी आके, क्योंकि बच्चों को भी टाइम देना अपने काम काम के साथ बहुत ज़रूरी होता है। तो मैंने कहा चलो इसके साथ खेल लेती हूँ और यहाँ मैं बना रही हूँ ब्लॉक्स से हाउस। तो ये बहुत मस्ती करता है और बच्चों के साथ में ना उनको बराबर टाइम देना पड़ता है, नहीं तो बच्चे नहीं खेलते हैं। और छोटे बच्चे कभी अकेला नहीं खेलते, बड़े बच्चे हों तो वो एक बार खेल भी लें अपने अलग, और छोटे बच्चों को तो खिलाना ही पड़ता है और उनके साथ जब खेलोगे तभी वो तो तुम्हारे साथ खेलेंगे और नहीं तो फिर मोबाइल में लगे रहेंगे। तो इसकी वजह से ना इसके साथ मैं बहुत ज़्यादा खेल लेती हूँ, इस वजह से ये मोबाइल कम से कम पकड़े। तो मैं इसके साथ कुछ देर तक खेलती रहती हूँ। मैंने कि चलो, और ये बहुत मस्ती करता है। इस यहाँ पे मैं इसको स्पिनर से खिला रही हूँ तो इसको बहुत मस्ती आती है और ये कहीं कहेगा इसे यहाँ लगाओ, इसे यहाँ लगाओ, तो मैं उसी तरह मैं कर रही हूँ इसे, क्योंकि और फिर बच्चों का काम करो तो उनको कितना अच्छा लगता है और साथ में वो खूब अच्छे से खेलते भी हैं, इंटरेस्ट भी लेते हैं खेलने में। तो इस वजह से हर किसी को माँ बाप को खेलना ही पड़ता है और फिर बच्चों को टाइम देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में बच्चों को कहाँ टाइम मिल पाता है। और तो इसी वजह से मैंने कि चलो बच्चों को टाइम देना बहुत ज़रूरी है। तो मैं यहाँ इसके पापा अभी आए नहीं है और मैं इसके साथ खेलने लगी। मैंने कि चलो इसके साथ थोड़ा खेल लेती हूँ और उसके बाद करती हूँ किचन का काम, क्योंकि बच्चे ना घुमा के बाहर लाओ और मैं इसे बाहर से लेके आई तो ये मैंने कि फिर मैं इसे खिलाने लगी। और इसके बाद फिर मैं आ गई किचन में और किचन में आज मैं बना रही हूँ दाल वाली सब्ज़ी जो पकौड़ी डाल के बनती है। तो वही मैं ये अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, इसमें मसाले वसाले मैंने कि चलो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद और फिर ये सब्ज़ी ना बहुत टेस्टी बनती है और मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद है। हस्बैंड को क्या, हम दोनों ही लोगों को बहुत अच्छी लगती है और रिशु भी थोड़े अच्छे से पकौड़े भी खा लेता है। तो मैंने कहा चलो जब सभी लोग खा ही लेते हैं तो वो चीज़ें बनाओ जो सबको पसंद हो। तो मैं यहाँ पकौड़ी बनाने लगी तो मैंने कहा चलो थोड़ा बहुत अगर खाएगा तो रिशु भी खा लेगा, तो मैं पकौड़ी बना ले रही हूँ यहाँ।
यहाँ दाल की पकौड़ी में बनाते ना इसमें जब मैंने सुबह भिगो दी थी तो इसमें दो दालें या तीन दालें अपने जैसी भी अच्छी लगती हो उस टाइप से आप भिगो कर और बना लो। कोई भी कितनी भी दालें मिक्स कर दो, उतना ही टेस्ट और बढ़ जाता है। तो ये नहीं कि हाँ इसमें एक दाल है या दो दालें हैं, अपने हिसाब से जितनी भी आपको अच्छी लगे उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। और फिर मैं यहाँ पे निकाल दे रही हूँ। मैंने कि चलो इसमें थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा हो गया तो मैंने पकौड़ी सेक ली और फिर ऑयल तो ज़्यादा होता ही है जब पकौड़ी सेकनी है तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी निकालने के बाद और फिर जो दाल मैंने बचाई हुई थी ना उसको मैं फ्राई कर दे रही हूँ इसमें, क्योंकि ये थोड़ी सी भूनने के बाद इसको बनाओगे ना तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, क्योंकि अभी ये कच्ची दाल अच्छी नहीं लगती है ऐसे ही बनाओ तो इस वजह से इसको थोड़ी सी फ्राई करनी है दाल। तो यहाँ मैं ये फ्राई कर ले रही हूँ दाल और ये मैंने थोड़ी सी बचा रखी थी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हो गई थी तो मैंने कि चलो फिर कोई और यूज़ कर देंगे और फिर दाल तो ऐसी होती है कि किसी भी चीज़ में हो जाती है और यहाँ मैंने डाल दी और मैं यहाँ आपको पास से दिखा रही हूँ और ये थोड़ी थोड़ी सी ऐसी अभी स्टार्टिंग में चिपकेगी ना फिर अच्छे से वैसी हो जाएगी, जब इसमें थोड़ा सा ऑयल लग जाएगा ना तो ये अलग अलग हो जाती है और फिर बहुत अच्छे से फ्राई हो जाती है, कोई ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम नहीं होती है। और ये ज़्यादा ब्राउन कलर नहीं करना है, थोड़ी थोड़ी सी फ्राई करनी है जिससे ये थोड़ा सा इसमें कच्चापन निकल जाए और दाल की अच्छी खुशबू आने लग जाए। तो मैं यहाँ इसको फ्राई कर ले रही हूँ मैंने। तो यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये देखिए थोड़ी थोड़ी सी फ्राई हो गई और इसको थोड़ी देर और चलाना है और चलाने के बाद फिर इसको निकाल लेना है। तो मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ क्योंकि ये छोटी जो मोटी मोटी होती है ना तो वो अच्छे से फ्राई नहीं हो पाती है। तो मैं इसे अच्छे से मैश कर करके इसको फ्राई कर रही हूँ जो कि ये इसका कच्चापन निकल जाए। और यहाँ मैंने इसको निकाल लिया जब ये फ्राई हो गई और इसको ना थोड़ा ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये फिर जब सब्ज़ी बनेगी ना तो वो थोड़ी सी कड़क कड़क सी हो जाएगी तो वो टेस्टी नहीं लगेगी। क्योंकि मैं स्टार्टिंग में बनाती थी, जब मम्मी मैं शादी करके आई तो मुझे अच्छे से ये सब्ज़ी नहीं बनाने आती थी तो ना थोड़ी सी हाँ वैसे ज़्यादा फ्राई हो जाती थी तो उसका टेस्ट ही चला जाता था। तो थोड़ी थोड़ी सी फ्राई हो तभी अच्छी भी लगती है, अच्छे से मिक्स भी होती है पानी के साथ और अच्छे से दाल भी मैं लगती है कि हाँ ये अच्छी लग रही है खाने में। तो उसी तरह से न ज़्यादा कच्ची और न ज़्यादा फ्राई अच्छी नहीं लगती है। और फिर मैं इसमें ऑयल डाल दिया दोबारा से और इसको, ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि मीडियम ही मैंने फ्राई की है।
और इसके बाद मैं जीरा और हींग से मैं इसे छौंक दूँगी सब्ज़ी बनाने को, क्योंकि इसमें क्या और फिर मसाले डाल दूँगी, हल्दी मिर्ची वगैरह। और इसमें मैं लहसुन प्याज नहीं डालती हूँ, इससे ना थोड़ा टेस्ट मुझे अच्छा नहीं लगता है। और इस तरह से मेरी मम्मी बनाती थी तो मुझे वो बहुत अच्छा टेस्ट लगता है और मैं उसी तरह से ये सब्ज़ी बनाती हूँ। और इस तरह से बनाने में ना सारी सब्ज़ियाँ, दालें भी अच्छी यूज़ हो जाती हैं। अगर दालें कम यूज़ हो रही हैं या किसी घर में लोग कम पसंद करते हैं तो इस तरह से बना दीजिए तो बहुत अच्छी सबको ही लगेगी। कोई ये नहीं कहेगा कि मुझे दाल अच्छी नहीं लगती है। तो इस तरह से रिशु भी पकौड़ी खा लेता है। और मैं जब पकौड़ी बनाती हूँ ना तो उसमें सारी चीज़ें डाल दो, मसाले वसाले, क्योंकि मसाले वगैरह डाल दो तो ये अच्छे से दाल के अंदर जाके भी अच्छी लगती हैं, टेस्टी और सारे मसाले भर जाते हैं। तो वही मैंने यहाँ छौंक दी दाल और इसके बाद फिर मैं अच्छे से मसाला भून लूँगी। और बारिश के मौसम में इस तरह की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती हैं, क्योंकि देखो हरी सब्ज़ियाँ होती हैं, उनमें कीड़े ईड़े आते हैं तो इस वजह से कोई न, और इस तरह से सब्ज़ी बनाओ तो ना रोज़ रोज़ सब्ज़ी से भी थोड़ी छुट्टी मिल जाती है और इस तरह से इस खाने में भी सब्ज़ी का टेस्ट चेंज हो जाता है तो बहुत अच्छी लगती है। और यहाँ पे मैं ये अच्छे से मिक्स कर लूँगी मसाले के साथ और ये थोड़ी देर मैं इसी तरह से भून लूँगी और उसके बाद फिर मैं डालूँगी इसमें पानी। तो यहाँ पे मैंने इसमें डाल दिया है पानी और पानी डालने के बाद इसको मैं ढक दूँगी अच्छे से। और इसमें अपना जितना भी मतलब पतली जितनी खानी है और, और कैसी खानी है, इसमें थोड़ा पानी ना ज़्यादा रखती हैं, क्योंकि जब पकौड़ी डालोगे तो वो पकौड़ी पानी सोख कर जाएगी, इस वजह से थोड़ा सा पानी ज़्यादा इसमें ना डाल देते हैं, क्योंकि ज़्यादा कम डालोगे तो सूख जाएगी और फिर अच्छी भी नहीं लगेगी। तो इस वजह से थोड़ा सा अब ये थोड़ी ना जब वो बॉयल हो जाए, थोड़े से उबाल आ जाए ना इसमें पानी में जो दाल में, और उसके बाद मैं पकौड़ी इसमें डालती हूँ। तो मैं दोबारा खोल के इसे देख रही हूँ तो इसमें एक उबाल आ गया और इसके बाद फिर मैं डाल दूँगी इसमें पकौड़ी, क्योंकि एक उबाल आने पर ना पानी जो होता है तो उसका जो थोड़ी सी पानी का वो कहते हैं एक तरह से कच्चापन, वो चीज़ निकल जाती है, क्योंकि पानी भी बॉईल होना बहुत ज़रूरी है सब्जी में, तभी टेस्ट भी आता है। और फिर मैंने यहाँ डाल दी इसमें पकौड़ी और उसके बाद मैं दोबारा से इसे ढक दूँगी। और इसको ढकने के बाद मैं इसे थोड़ा सा मीडियम कर देती हूँ और ये ना थोड़ी बंद हो जाती है, इसको मैं स्लो कर रही थी तो बंद हो जाती है। और फिर इसके बाद मैं चावल भी बना लूँगी। चावल से ना ये बहुत टेस्टी सब्जी लगती है, तो मैंने कि चलो थोड़ी सी चावल और थोड़ी सी रोटी, क्योंकि हम लोग ना एक जैसे चावल हों, चावल से हम लोगों का पेट अकेला नहीं भरता है, तो मैं एक बार खा भी लूँ, लेकिन हस्बैंड को थोड़ी रोटी भी चाहिए तो मैं यहाँ रोटी भी थोड़ी सेक दूँगी और अभी मैं चावल बना दे रही हूँ। और चावल मैं इस वजह से क्योंकि मुझे चावल बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैंने कि चलो थोड़े से चावल भी बना देती हूँ। और रिशु को भी थोड़े अच्छे लगते हैं चावल तो मैं यहाँ चावल बना दिया और नमक और मैंने यहाँ पे घी डाल दिया इसमें और इससे ना थोड़ा सा टेस्ट बढ़ जाता है और रिशु खा लेता है अच्छे से। और सादा सिंपल से चावल रखो तो उसमें थोड़ा सा नमक भी नहीं होता है तो टेस्ट थोड़ा कम लगता है, इस वजह से मैं इसमें नमक डाल देती हूँ। फिर मैं थोड़ा ही सा आटा गूंथती हूँ तीन चार रोटी का, हस्बैंड लाई मैंने चलो इतनी रोटी बन जाए तो मैं यहाँ पे गूंद के रख दे रही हूँ। तो यहाँ मैं इसको ढक के रख देती हूँ और उसके बाद फिर मेरे बर्तन पड़े हुए, मैंने कि चलो इसको बर्तन वॉश कर देती हूँ, क्योंकि साथ साथ में काम होता जाए ना तो कम लगता है और पता ही नहीं चलता हमने कब किचन में काम कर लिया। और जब एक साथ इकट्ठा पड़ा रहे काम तो वो बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब करता है, तो मैं साथ साथ में ही बर्तन वगैरह धुल लेती हूँ, तो इससे ना मुझे थोड़ी सी सही लगता है। और मुझे ज़्यादातर किचन में रहना मुझे पसंद नहीं होता है और ज़्यादातर लोगों को नहीं होता है, किसी किसी को थोड़ा सा इंटरेस्ट होता है किचन में, लेकिन मैं शुरू से ही, मैं शादी से पहले भी जल्दी जल्दी फटाफट काम करती थी और छुट्टी करती थी, क्योंकि ऐसा हो जाता है कि किचन में ज़्यादा देर तक रहो ना तो थोड़ा सा मेरा माइंड ख़राब हो जाता है कि इतनी देर से मैं किचन में हूँ और यहाँ फिर मैं रोटी सेकने लगी। तो आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और न्यू हो तो सब्सक्राइब करना। और आज तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, take care.